बिस्मिल्ला रख्माला यह क्या जी P company, यह क्या जी S company, ठीक है, उस ने यह सावी P company की balance sheet दे दी और यह S company की balance sheet दे दी था, आप मुझे बताईए P company के non current assets, P company के current assets, S company के non current assets, P company के non current assets में investment in S company नजर आ रही है, 80,000 उपे और S company की owners equity में से रहा दी है, 80,000 उपे, मैं अगली कोई बात नहीं करना चाहरा, आप consolidated balance sheet बनाए, एक गलती की गुझाइश है, जो आपने करनी है, वो माफ कर दे, बिस्मिला पड़े, वो कर दिये खिलों को, अच्छा जी, कितनी सना आप property planner के current, 220, ये आपके पास 220, property planner के current, investment हमारी, है, cancel होगे, सारी की सारी, हमने 100% shares acquired किये हैं, ये आप देख लिए, ये आप देख लिए, ये आप देख लिए, the statement of financial position of P company and of its subsidiary company have been made up on year, P has owned all the stock of S company since its incorporation, सारे के सारे shares उसने acquired किये हुए थे, since its incorporation, जब वो पैदा होई थे, S company की पदाइश पर, जितने उसने shares इशू किये थे, सारे के सारे किसके पास हैं, P company के पास, ठीक है, तो उसकी ये investment, cancel हो जाती है, अब उसके बाद, हमारे पास, ये 20,000 की investment है, उसके loan stock में, उसने कितने loan stock issue किये हुए हैं, पचास अजार रुपे के, ये दरा बताइए, loan stock कितने इशू किये हुए हैं, अब आप मुझे बताइए, आप में 50,000 रुपे करजा लिया हुआ है, जिसमें से 20,000 रुपे करजा आपने मुझे से लिया हुआ है, 30,000 किसे लिया हुआ है, पब्लिक से, आप पब्लिक से करजा ले सकते हैं, तो अब जब मैं और आप एक हो गए, तो आपने 20,000 का करजा खुद अपने आप से लिया हुआ है, तो वो तो consolidation में नहीं आएगा ना, तो ये 20,000 का करजा, इस में मौझूद 20,000 से कैंसल हो जाता है, और बाकी 30,000 लियाबिलिटी से आएगा ना, तो अब आप आपके चलते हैं, अब आपके चलते हुआ हैं, इन्वेंटरी, पचास थाज़ार की इन्वेंटरी, और इदर, साथ थाज़ार की इन्वेंटरी, Consolidate करो, ऐसे हैं, फिर Receiver, यहां पर हैं, चालिस थाज़ार की Receiver, और यहां पर हैं, तीस थाज़ार की Receiver, Consolidate, यहां पर वो कहर रहा है, Current Account, अब यह वो Important Point है, जिस पर मैंने आप से कहा था, कि एक गलती की गुझाइश है, इस जगह पर आप गलती कर सकते हैं, यहां वो कहर रहा है, Current Account with S Company, एक इसम का वोई है, Receivable from S Company, Current Account with S Company, और यहां पर वो बात कर रहा है, Current Account with P Company, Current Account with S Company, यानि कि आप की कताबे कह रही है, कि आपने मुस्टे 18 जार लेना, मेरी कताबे कह रही है, कि मैंने तो आप को 12 जार देना, कौन जूटा है, मैं अप्तिर, कोई भी भी ने जूटा है, दिर्मियान में एक Misunderstanding है, वो यह लिखी रही है, देखिए, आपकी कताबे कह रही है, बहुत गोर से सुनिएगा, आपकी कताब Balance Sheet कह रही है, कि आपने 18 जार लेना है, मेरी Balance Sheet कह रही है, कि मैंने तो 12 जार देना है, इसका मतलब है, कि 12 हजार का तो कोई जगड़ा नहीं है, जगड़ा के अचे जार आपके, मीन्स, आपने 6 हजार रुपे का माल मुझे भेजा, 30 दिसंबल को, इन्वाइस आपने बाइपोस्ट पेज दी, मुझे वो इन्वाइस अभी तक वसूल नहीं हुए 6 हजार, तो माल इन्ट्रांसिट हैं, तो आप क्या कहेंगे, कि ये ठीक है जी 6 हजार मैंने आपसे नहीं लेने, क्योंकि अभी ये माल इन्ट्रांसिट है, तो क्या होगा, इस के हो जाएंगे 2 हिस्से, एक 12 हजार, और एक 6 हजार, इस 12 हजार को आप करेंगे, कैंसल इस 12 हजार से, और 6 हजार को कंसलिडेशन में डाल देंगे, गुट्जिट इन्ट्रांसिट के नाम से, बाद पन्ती, आप इसकी कंसलिडेशन बनाए, आप कोई गलती नहीं होनी चाहिए, आप, प्लेस, बर्वाद, खोर्ष्ट, करेंगे, क्रेश में बनाए, वादेशन में का पन्ती, कर दो कर दो आप बताइए बालस शीट आपकी टहली हो गई है कि नहीं Consolidated balance sheet क्या से बाकी दुनिया परशान क्यों कर रहा है अच्छा जी step to step चलते हैं हमारी property plant and equipment एक बीस और एक लाग टोटल कितना बनता है investment तो होगी cancel और जो लोन दिया था वो भी होगी cancel दोनों पी company में cancel किसे हो रहे है इस बीस और असी से उसके बाद पी company को base करके आगे चले inventory पचास की और इदर inventory 60 की एक 10 की होगी रिसीवेबल 40 के और रिसीवेबल 30 के होगे 70 के current account हमने cancel करके 6000 पे लिखा goods in transit का cancel होना समझ गए आगे उसका asset उसकी liability से cancel होगे उसके बाद cash 4000 और 6000 10,000 cash लिखा आपके लिख दिया बेटे अब आपकी balance sheet में asset site होगी complete अब आगे चलते हैं equity में मैंने आप से का कि जो parent company का share capital है वही लिखा जाएगा क्योंके subsidiary company का share capital तो cancel हो चुका है वो तो जिसने दिया था और जिसको दिया था वो दोनों एक हो गए जब एक हो गए तो फिर खुड़ अपने आपको उसने पैसे दिये थे ना उसके बाद retained earning total करें 95 एंट इस बन रही है ना जब हम कठी हो गए तो फिर कठी पर retained earning लिखी जाएगी ना उसके बाद अब S company के P company के पास तो non current liability में है 10% loan कितना है जी वो यह एक पचनवे है या नहीं यह 75 है एक चनवे उपर उसका total है कितना है 75 और इसका 12% loan यह अलग लाइन आइटम्स होंगी तीस है बीस तो कैसे में उसके लाइन तो आप लेके के बाद देखो बैटे मेरी पास सुने 12% loan एक अलग accounting head है trial balance में 10% loan एक अलग accounting head है trial balance में दोनों को कटे नहीं किया जा सकता आपके अबु जान के shoes का size है 8 number आपके shoes का size है खैर से 10 number जो मैं कहना चारों समझा रही है दो अलग जूते हैं ना उसके बाद payable 47 और payable 16 एड करो कितना आता है liability taxation की 15 और liability taxation की 10 पच्चेस बताओ balance sheet है लिए होगी इतनी हमें दो questions solve करने के बाद के थोड़ा सा confidence आया कि consolidated balance sheet बनती कैसे okay well मैं बात को आगे बढ़ाना चाहरा हूँ इदर मैंने और कुछ भी नहीं लिखा हूँ okay मैं वापस आपनों को लेकर आना चाहरा हूँ अपने लेक्शर के हम करते क्या है फिलाल मुझे आप यह बताईए यह जो balance sheet अभी आपने बनाईए है वह यह वाली balance sheet अपने है ऐसा ही है मैं कुछ working आपके साथ अप शेयर करने जा रहा हूँ तवज्जो में रहिएगा बड़ी logical है यह कुछ नहीं आते हैं जो आप कल से हमने questions जो solve करने उसमें देखनी है अभी जो मैंने काम आज करवाया है क्या कहा कि कुछ items को eliminate करना होता है जब हम parent और subsidiary company को अकठा कर रहे होते हैं एक बात याद रख लिए वह बात यह है कि P plus S equals to group होता है हम group financial statements बना रहे हैं अब आप कहेंगे कि यह मेरे group के assets है 80,000 consolidated जो financial statement में है वह क्या है विटे गुरूप तो group retained earning कितनी है आपके 35,000 ना group property plan and equipment कितना है जो मैं कहना चारों समझ में आ रही है बात ठीक है चंद important बात है कुछ working हैं जो के examiner उनको बहुत ज्यादा वेटेज देता है पहली बात यह कि दो dates बहुत important है एक date जिस दिन आपने acquire किया जिस दिन पैदा हुई थी वो एंटिटी उस दिन आपने acquire किया दूसरी reporting date जिस दिन आप report करते हैं जिस दिन आप consolidated बना रहे हैं balance sheet आगे बढ़ो, यह मुशकल बात तो नहीं कि मैंने डेट्स इडेंटिफाइ करनी है अपने question के अंतर जैसे मैं आप लोगो को reporting date हमेशा कहता हूँ बहुत important है एकोवल्स पढ़ाया उस में reporting date मैंने का कि बहुत important है depreciation reporting date बहुत important है जिस दिन आप report कर रहे हैं दूसरा group structure अभी मैंने आप से का greater than 50% lesser than 50% इन दोनों को कठा करेंगे 100% हो जाएगा अब इस question में group structure क्या है उसको मैं C percentage कहता हूँ या CI percentage आप कहलें controlling interest CI means तो दूसरा क्या होगा non controlling interest यह है controlling interest और यह non controlling interest अमने non controlling interest को गलत अलाम NCI बोलना है NCI commonly understood abbreviation अपर non controlling interest इन दो working में कोई confusion है तो मुझे बता दीज़े date और group structure group में define कर्सकों P और S के रिष्टे को group कहते हैं अब यह standard की बात करने जा रहा हूँ मैं आपकी subsidiary हूँ आपने जो मेरे shares खरीते उसके against आप मुझे cash भी pay कर सकते हैं आप उसके against मुझे कोई non cash consideration भी दे सकते हैं non cash consideration का मतलब क्या cash के लावा कुछ भी आपने अपनी गाड़ी मुझे दे दी मुझे shares ली गाड़ी दे दी non cash है मैं भी आपके जेनों को भड़ा करूँगा अगले दो मिनिट के अंदर अंदर आपने investment की मेरे shares में cash दिया accounting entry पास करो investment in Mia Farhan company debit और आपने investment की मेरी company में और आपने मुझे गाड़ी दी investment in Mia Farhan company debit और card आपके जो fix दे सकता वो disposal account credit जैसे card disposal account बनता है उसी तरह से न आपने investment की और मुझे land आपकी जो balance sheet में थी वो मुझे आप जाती है अब अब जो बात करने लगा हम बहुत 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 सो सुना आपने investment की और आपने मुझे अपनी company के shares issue कर दी और कर सकते हैं अब पहले मुझे credit वाली बात करो जब आप अपनी company के shares issue करते तो credit क्या करते हो अब मुझे बताओ debit क्या किया था जब आपने मुझे में invest किया था तो investment in Mia Fran company debit किया था investment asset के तोर पे Mia Fran company में हो रही है debit करो और credit क्या करना है share capital अब अपने investment की investment account debit cash credit किया आपने investment की investment account debit गाड़ी credit की अब आप investment करके ना गाड़ी दे रहे हैं ना land दे रहे हैं ना cash दे बल्गे अपने share issue कर रहे है मुझे तो लमहा बर के लिए सोचे जब share issue करते हो कई करते हो आपके शेर कति करते हो कई करते हैं कि точки नहीं करते हैं तो इन्वेस्नेट recite to is CNN मेरता मैंने आपके जहलिए के शेमेन डालिए के इसेव इस ही हूने अब करेडिट kitty कर रख इस पर वज़ुकर तो शेर करके रहे हो, cash देखे, land debit cash credit करोगे, आप land खरीद रहे हो, उसके बदले में आप share issue कर रहे हो, तो land debit share capital credit करोगे कि नहीं करोगे, बंती है बात, accounting debit credit से बाहर नहीं है, कितना भी complex क्यों ना हो जाए situation, आज आके होई debit credit के असूल वहीं है, कि जो increase है, asset में debit होना है, asset decrease है तो credit होना है, equity liability increase है तो credit होनी है, decrease होनी है, अब जब आप land खरीद रहे हो, share issue करके तो equity increase हो रही है कि नहीं हो रही है आपके, उसके against मिल क्या रहा है cash, नहीं, land yes, अगर cash मिलता तो क्या entry करते, cash debit share capital credit, तो अगर cash के मुझे land मिली है, तो land debit share capital credit करोगे ना, followed, अब अगर आपने मुझे में invest किया है, तो भई investment asset के तोर प मुझे अपने share मुझे issue कर दी है, कर सकते हो के नहीं, तो जब अपने share issue किया तो आपका अपना share capital credit होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, समझ में आती है बात, इस बात को लिखो अपनी जुबान के अंदर मैं 2-3 minutes दे रहा हूँ, मैं यहां पर lecture भी खतम कर रहा हूँ, कल बहुत एहम बाते करनी है, मैं आपको ए lecture भेजदू का complete, कल जो हमने बाते करनी है, Google कैसे calculate करनी है, वह बाते करनी है, non-controlling interest कैसे calculate करनी है, group retained earning कैसे calculate करनी है, यह बात करनी है, तीन बाते हैं हमारे कल की लेक्चर में, attendance को ensure की जाएगा प्लीज, ओके, थैंक यू, अलाहा है,